प्यारी साध संगत जी, स्वामी नित्यानंद दयाल अपनी वाणी में कहते हैं, करनी चलेगी संग में खबर हो रही है आम। बहुत प्यारी वाणी गाई थी। इस शरीर के बाद भी जब आत्मा शरीर को छोड़ के जाती है, तब करनी साथ में जाती है। जो आपने किया है कर्म, उस कर्म का भुगतान आपने करना पड़ेगा। हजारों जन्मों के बाद भी वो कर्म व्यक्ति के पास लौट के आता है। इसलिए कहते हैं कर्मा की रेखा टारी ना टरी। उदाहरण दिया है बड़ा बड़ा, हरिचंद्र राजा का उदाहरण दिया है, श्री कृष्ण अभिमन्यु का उदाहरण दिया है, राम का उदाहरण दिया है। अवतार सरीखों ने भी जाना पड़ा। अब साधारण व्यक्ति की कौन सी बात है। इसलिए गुरुदेव कहते हैं करनी चलेगी संग में, खबर हो रही है आम, आम खबर है ये, सब जानते हैं। इसलिए मन नेकी कर ले, दो दिन का मेहमान, पता न कब प्राण पखेरु उड़ जाएगा, कब चलने का नंबर आ जाएगा। इसलिए अभिमान मत करो, अहंकार मत करो, दिखावा आडंबर मत करो, पाखंड में भ्रमित मत हो, पाखंड में पड़ो मत, और किसी को उल्टा मार्ग पे चलाओ मत। नेकी की बात करते हैं संत। भूल के भी ऐसा मार्ग दूसरे के लिए भी मत बताओ जो कुसंग का है, उसका भी हिस्सा आपको फिर मिलेगा, क्योंकि आप सहभागी हो गए हैं। रीजन, कारण, यानी कि आप कारण बन गए, वो आपकी वजह से गया है।
आपको उसका भुगतान करना पड़ेगा। जो नर पड़े कुसंग में ताका सर्व सजाए। जो बुरी संगत में पड़ जाते हैं वो अपना सब कुछ सर्वस्व सब खत्म कर लेते हैं। परम धाम की यात्रा करने के लिए आए थे, परम धाम को पाने के लिए आए थे, मानव जीवन को सार्थक करने के लिए आए थे। यहाँ उल्टा हो गया, लुटा के जा रहे हो। मुट्ठी बांध के आए थे, खुले हाथ करके जा रहे हो। इस मुट्ठी बंद में बहुत कुछ भेद था, बड़ी दौलत थी, श्वासों की पूंजी थी, जीवन था आपके पास। कोई सौ सत्तर साल का, कोई सौ साल का जीवन था, लेकिन जब गए उस वक्त लंबे हाथ करके गए, पल्ले कुछ नहीं है, नाल कुछ नहीं चले आए। इसलिए नेकी कर, पता ना कब जाना हो जाएगा। और जाना तो सत्य है, राजा गए हैं, प्रजा गई है, तेरे देखत कितने चले गए धर के देखो ध्याना जी, अवतार सरीखे रहन ना पाई, तेरा क्या अनुमाना जी, तेरा अनुमान ही क्या है। तेरे देखते देखते बहुत लोग गए हैं। इसलिए अपनी राह बुहारी हेली, अपनी राह को साफ करना, और राह साफ होगी मालिक के नाम की बंदगी करने से, सिमरन करने से, सेवा करने से, और भीतर द्वेष न रखने से, नफरत न रखने से। क्योंकि हम जैसे भी हैं परमात्मा को स्वीकार हो जाएं, फिर दुनिया के नाम की गंदगी क्यों भीतर रखे हैं। उसका कर्म का भुगतान उसको मिल जाएगा, उसके पास लौट के आएगा। हम सहभागी क्यों हो रहे हैं, हम क्यों जिम्मेवार बनते हैं, क्यों ठेकेदार बनते हैं। छोड़ दो, आप करो मत, दूसरों को जगाओ। आपके जरा से प्रयास से कोई जाग जाए, उसका जीवन सफल हो जाएगा। आपके जरा से प्रयास से कोई शराब छोड़ दे, कुसंग से बच जाए। जो नर पड़े कुसंग में ताका सर्वस जाए। कुसंग बुरी संगत अपना तो नुकसान करती है, परिवार को भी खत्म कर देती है। किसी के प्राण बचाना, किसी का जीवन बचाना दुनिया की सबसे बड़ी दौलत है। इसलिए हो सके तो किसी के काम आए, जीवन को व्यर्थ ना गंवाए। अब विचार करके देखो, कर्म तो लौट के आता है। बहुत से लोग बौखला जाते हैं कि मैं तो बहुत अच्छा काम करता हूँ, नेकी करता हूँ, फिर भी मैं दुखी। पहले के आगे आ रहे हैं, अब बोगे, अब बो आगे आ जाएंगे। इसलिए तो संत कहे आगत में क्यों बोवे सूल, आगत क्यों खराब कर रहे हैं। ये तो संतों की वाणी। और किसी को समझ ना आए, बड़े विस्तार से बैठक करेंगे, आओ बैठिए चर्चा करेंगे। लेकिन समस्या कहाँ है? समाधान अपने तरीके से चाहते हैं जल्दबाजी में, नहीं, ये धैर्य का काम है। सने सहज चर्चा, और चर्चा तर्क ना हो, चर्चा समझने की हो, चर्चा बहस का विषय ना हो, चर्चा तो मालिक के नाम की हो। क्योंकि समाधान मेरे बताने से नहीं, समाधान आपके जानने से होगा। आप जानोगे तभी समाधान होगा। और जाना जा सकता है, क्योंकि भीतर की जब ग्रंथियां खुलती है ना, भीतर का जब दरवाजा खुलता है, तो जीवन का नया अनुभव होता है। और वह अनुभव ध्यान के द्वारा, वह अनुभव प्रैक्टिकल, वो अनुभव अभ्यास के द्वारा ही प्रैक्टिकल होगा। इसलिए आप चेत, वक्त है, टाइम है, अवसर है, चूकना मत। पर समस्या कहाँ है? बैठे उठ के चले गए, अमल नहीं करते हैं। गुरु से लगन कठिन है भाई, इसलिए तो कहते हैं गुरु का होना बड़ा औखा है।
क्योंकि गुरु के शब्द को पचाना, हजम करना, चलना, स्वीकार करना औखा है। ऊपर ऊपर तो हाथ जोड़ना तो आसान है, लोग ऐसा ही तो करते हैं। भीतर से स्वीकार कर लेना, प्राणों में स्वीकार कर लेना औखा है। इसीलिए तो संतों ने कहा भी ये पिया का मार्ग कठिन है, खांडे की धारा, डगमगे तो गिर पड़े ना उतरे पारा। पिव का मार्ग औखा है, कठिन है, चलना मुश्किल है, कठिन मार्ग वृक्ष चलना ना तकवा हमारा है। सजन ये प्रेम की घाटी निभाओ तो गुजारा है। अपने सदगुरु से प्रार्थना की जा रही है, ऐ सजन, ऐ प्रीतम, ऐ गुरुदेव, ये मार्ग कठिन है, मेरी नैया को पार आप लंघाओ। और जिस व्यक्ति का अभ्यास करते करते दुनिया से नफरत मिट जाए, शिकायत मिट जाए, हम भरे हुए हैं शिकायत, बहुत लोग मेरे से भी शिकायत से भरे होंगे, क्योंकि मैं जब सुनता हूँ एक व्यक्ति कई दिन के बाद आया, मैंने कहा भाई कैसे हो? मैं जी ठीक हूँ। कई दिन में आए, क्या हुआ? मर्जी एक शिकायत है। मैंने कहा क्या है? मैं दुल्हंडी मेले पे आया था, मैं भादु एकम के मेले पे, किस मेले पे आया, उन्होंने बताया। हाँ ठीक है। उस दिन मैं सत्संग कर रहा था, अपने लिए नहीं, राम राम कर रहा था, अपने लिए नहीं। अच्छा मैं कहाँ था? उन्होंने यहाँ भीड़ थी, संगत ज़्यादा थी। जब आपने जान लिया संगत ज़्यादा थी और स्वभावतः ध्यान ना भी जाए, तो इतनी छोटी सोच आपकी होगी कि आप इतने कमजोर नाता आपका हमारा थोड़ी होता है, आपका हमारा गहरा नाता होना चाहिए, बहुत गहरा संबंध होना चाहिए, लगाव होना चाहिए भाई। ये छोटी बातों में नहीं, क्या फर्क पड़ता है, ना भी देखा होगा वो उसके मैं बोला आपने ना भी सुना होगा, इन बातों से ही हम कमजोर हैं। हम दो छोटी छोटी दुनिया की बातों को देख के, तोल के ही, अपना अनुमान लगा के ही जीवन जीना शुरू कर देते हैं, अच्छा या बुरा नहीं। संतों ने कहा है नाता नाम का जी मोह सोना तोड़ा जाए, तेरे नाम का नाता है। ए गुरुदेव आपसे सच्ची प्रीत है, ए स्वामी नित्यानंद दयाल आपसे आत्मिक लगाव है, चाहे शरीर भी कुर्बान हो जाए, चला जाए, दुनिया की कोई दौलत पद कुछ भी आपके नाम से जाए, उसकी परवाह नहीं है।
अगर भूख है, अगर मांग है, तो हरि दर्शन की प्यास हमारे, आपके दर्शन की प्यास है। और आपसे क्या शिकायत करेंगे, हम लायक हैं, आप तो तैयार हैं, पर लायक हम अपने तरीके से नहीं हो सकते हैं, आपकी सामर्थ्य से, आपकी दृष्टि से, आपकी मेहर से, क्योंकि लायक भी आप बनाए हुए। जब इतनी प्रार्थना होती है, जब मन से चाव से भरते हैं, तो दुनिया के रोग भी समाप्त होते हैं और कर्म के भोग भी समाप्त होते हैं। जब प्रार्थना प्राणों से होती है, प्रार्थना नफरत द्वेष से ऊपर उठ के होती है। हम छोटी बुद्धि अल्प बुद्धि के शिकार हो जाते हैं। कई बार आगे पीछे खड़े होने में भी मन में अहंकार आ जाता है। क्या फर्क पड़ता है, जिसको दिखाना है वो देख रहा है, दुनिया को क्या दिखाएंगे। और जिसके लिए आए वो जानता भी है, स्वामी नित्यानंद दयाल जानते भी हैं आपके भीतर में उठने वाले भावों को, विचारों को। ये दुनिया के लोग तो नहीं जान पाएंगे, क्योंकि मीठी चोपड़ी बातों के शिकार हो सकते हैं। स्वभावतः है, लोगों का भाव है ऊपर ऊपर की बातों में राजी रहना। संघर्ष की जब बात आती है तो फिर बैक, फिर साइड चेंज, फिर रास्ता दूसरा, फिर कैसे पे मिलेंगे। जीवत मरना डर नहीं करना, जब महला पगधार है। वहां जीवत मरण की बात करते हैं, वहां जीते जी मरना है। आपा मिटाया आपा पाया, हो गया आप आप जी। भक्ति मार्ग में मिटाना पड़ता है, मैं नहीं मेरे सतगुरु। यही बात दादू दयाल भी कहते हैं, आपा मेटे हरि भजय तन मन तजय विकार, निर्वैरी सब जीव सो दादू ये मत है सार। आपा मेटे अहंकार नहीं, क्या कहेंगे लोग जब हूं ही नहीं। सतगुरु का हंसी भी इसकी और शोभा भी इनकी। मजाक होगा तो इनका होगा और शोभा होगी तो भी इनकी होगी, क्योंकि मैं इनसे जुड़ गया। चरण दास प्रभु शरण तुम्हारी, जानत सब, सब संसार। मेरी हंसी तो तेरी हंसी, तुम ही देख विचार। अर्ज करना है तो मेरी हंसी ना हो जाए, कृपा करो हे दाता बख्श दो, कदे हंसी ना हो जाए, इस बाणे की लाज राखियो। ये तो प्रार्थना करनी होती है। मैं तेरी शरण हूं, मेरे अगड़ पड़ोसी जानते हैं मैं तेरी शरण हूं, कहते हंसी हो जाए। मैं जानता हूं दुनिया के स्वभाव की वजह से चंचलता हो सकती है, पर आप कृपालु मेरी राख लो। आप जब प्रार्थना करते हैं तो दयालु हैं गुरुदेव, कोई रोग ठहर नहीं सकता, क्योंकि ये सामर्थ्य है। कोई भी तकलीफ है, अर्ज करें, प्रार्थना करें, मुख से बोलें, बोले कि आप संभालो, जानते बिन बोले सब कुछ जाने, क्या कहेंगे। लेकिन जब प्रार्थना की जा रही है, बैठ कर विनती कर रहे हैं, तो प्रार्थना करो। और जब भीतर की पीड़ा होती है तो बस झुक जाओ, संवार दो मैं तेरा हूं, मेरे सतगुरु प्यारे बिगड़ी संवार दे, सतगुरु प्यारे
मेरे सतगुरु प्यारे बिगड़ी संवार दे।
मेरे सतगुरु दीनदयाल बिगड़ी संवार दे, कर्मा के मारे तेरे दर दे पुकार दे, तेरी चौखट पे आए, तेरे दरबार के दर्शन कर रहे हैं, तेरे स्थान पे आ गए हैं।
मेरे सतगुरु प्यारे।
हे कृपा सिंधु, आप कृपा करो। और ऐसा समर्पण भाव, भव मारो भव त्यार गुसैया, चाहे मार और चाहे त्यार, संशय नहीं है, कच्चा मन नहीं है, उदास भाव नहीं है, नकारात्मक विचार नहीं है, नहीं है, नहीं है। बस आप कृपा करो, ऐसा ही भाव बना रहे। चाहे शीश टुकड़े टुकड़े होके जाए, फिर भी आपका, चाहे शरीर रोगी हो, चाहे कुछ भी हो, आपका ऐसा नाता, ऐसी प्रीत, ऐसा भाव, ऐसा आत्मिक लगाव है, तो दुनिया की कौन सी ताकत है जो आप के बंधन को नहीं काट सकते, आपके रोग को नहीं काट सकते, आपकी पीड़ा को नहीं काट सकते। इसलिए नित बंदगी करिए, नित अरदास करिए, नित प्रार्थना करिए। कोई रोग ठहर नहीं सकता, ये तो जग तारणहार है, सकल भय भंजन वाले हैं, सारे भय को खत्म करने वाले हैं, अभय पद देने वाले हैं। विघ्न विनाशन भय हरण परम गुरु सिरताज, मंगल दाता सकल के नमो नमो महाराज। वे मंगल करने वाले हैं, अभय पद को देने वाले हैं। इसलिए हे गुरुदेव, अभय करण तारन तिरन शरण पड़े की लाज।
नितानंद की विनती, नमो नमो महाराज, मैं नमन करता हूँ, बार बार वंदना करता हूँ। मेरी राख लो, मेरी अर्ज सुनो। मीरा भी कहती है, मेरी अर्ज सुनो बिहारी, हे प्रभु मेरी अर्ज सुनो। जब आप सत्संग में बैठते हैं ना, मन पाक हो, आत्मिक लगाओ, और जब उठते हैं तो ऊंचा भाग सतगुरु से अरदास करें, हे गुरुदेव बड़े भाग, बड़ी कृपा हुई आपकी मुझ दीन पे कि आज आपके पवित्र प्रांगण में बैठ के आपके दर्शन करना और आपकी वाणी सुनने का मौका मुझे मिला। मुझे अवसर मिला है आपके दर्शन करने का, मुझे मौका मिला है आपकी वाणी सुनने का। हे कृपा सिंधु, दया करो, रोज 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 ये भूख, ये मांग, ये दर्शन की प्यास बढ़ती जाए। और सच कहूं, जिसपे राजी हर हुए उसके कारज सभी सरे हैं। कारज सारे सरे हैं जिसपे राजी सदगुरु हुए हैं। इसीलिए नित बंदगी करिए। बोल सदगुरुदेव महाराज।
की जय।
tapobhumi jatela dham के द्वारा प्रचारित यह यूट्यूब चैनल महाराज जी की अमृतवाणी व आश्रम द्वारा संचालित प्राणी मात्र के सेवा कार्यों को जन जन तक प्रचार हेतु है। आप महाराज जी की वाणी को जन जन तक पहुंचाने के लिए पुण्य के भागी बने और इस यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सभी धर्म प्रेमी बंधु इसे अधिक से अधिक लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करें। सत साहिब।